Hello, good morning children. I welcome you all in Beta English compulsory class. We were doing chapter Albert Einstein at school जिसमें हमने पढ़ा कि सबसे पहले हमने पढ़ा कि Albert Einstein की जो है अपने हिस्ट्री टीचर के साथ में बहस होती है होती है डेट्स को लेकर, ठीक है, कि उन्हें डेट्स याद करने में वो ऐसे बोलते हैं कि डेट्स याद करने को इम्पोर्टेंस नहीं देते हैं, बल्कि वैल्यूज़ को, आइडियाज़ को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद में वो घर आते हैं, काफ़ी दुखी होते हैं, घर का माहौल भी उन्हें काफ़ी पसंद यहाँ का पसंद नहीं होता जहाँ वो कहाँ रह रहे होते हैं अपने कमरे में, ठीक है, क्योंकि वहाँ की जो लैंडलेडी होती है ज़ोर ज़ोर से बच्चों पर चिल्लाती थी और उनके फादर, उसके हस्बैंड भी जो है सैटरडे को ड्रिंक कर कर आते थे और मारते थे, ठीक है। अब ये सारी बातें वो यूरी को बताता है, ठीक है, और कहता है कि यूरी कम से कम तुम एक सभ्य माहौल में तो रहते हो। तब यूरी उन्हें बताता है कि नहीं, कोई सभ्य माहौल नहीं है, अभी पिछले हफ्ते ही उनकी वहाँ पर भी लड़ाई हुई थी, ठीक है। इस तरीके से दोनों के बीच में बातचीत होती है। फिर उसके बाद में यूरी, ये Albert Einstein जो है वो बोलते हैं कि यूरी क्या तुम किसी डॉक्टर को जानते हो क्या, ठीक है। तो बोले बहुत सारे डॉक्टर्स को जानता हूँ। बोले मान लो कि कोई डॉक्टर ऐसे कह दे कि मेरे को नर्वस ब्रेकडाउन, मतलब कि माइंडली जो मानसिक परेशानी हो गई है, ठीक है, तो मुझे स्कूल से जो है स्कूल जाना भी नहीं पड़ेगा। Page number twenty eight starting से। I can't imagine a doctor saying that said Yuri. Yuri कहता है कि मैं, मुझे नहीं लगता कि कोई डॉक्टर ऐसा कहेगा। I must try said Albert to find a doctor who specialises in nerves. मुझे एक ऐसा डॉक्टर ढूंढना पड़ेगा जो कि नर्व्स के अंदर जो है मतलब कि दिमागी तौर का जो है स्पेशलाइजेशन हो जिसके अंदर। There are plenty of them Yuri told him. Yuri बताता है कि ऐसे तो बहुत सारे डॉक्टर्स हैं। He hesitated for a moment and then added, थोड़ी देर के लिए हिचकिचाता है, फिर बोलता है rather I ask some of the students if they know one if you like. मैं कुछ स्टूडेंट से पूछता हूँ अगर तुम्हें ऐसा लगता है तो। Will you? Oh thank you. क्या तुम पूछोगे? Thank you Yuri. Albert eyes were shining. Albert की आंखों में एक चमक थी। Wait a moment, I have not found one yet. अभी तक मैंने ऐसा कोई डॉक्टर ढूंढा नहीं है, थोड़ा रुको। ओ बट you will, लेकिन तुम ढूंढ लोगे। And if I do I don't know he will be willing to help you. अगर मैंने ढूंढ भी लिया तो क्या पता वो तुम्हारी मदद करेगा या नहीं। He will, he will declared Albert. Albert करते कि नहीं वो ज़रूर करेगा। I am going to have a real nervous breakdown to make a easier for him. मैं वास्तव में मानसिक परेशानी कर लूँगा तो उसके लिए आसान होगा। He laughed terribly merrily. इतना कहकर वो मुस्कुराता है। I never seen you looking less nervous remarked Yuri. Yuri कहता है कि मैंने तुम्हें इतना परेशान वैसे भी नहीं देखा। A day or two at school will soon put that right, Albert assured him. Albert जो है काफ़ी विश्वास दिलाते हुए कहता है एक दो दिन में मेरे को स्कूल से निकाल दिया जाएगा।
Certainly he had lost his high spirits when Yuri saw him next. अब जो है अगले दिन जब यूरी उससे मिलता है तो वो काफ़ी हाई स्पिरिट्स पे होता है। I can't stand it any longer he said I really shall have a nervous breakdown that will satisfy any doctor. बोल, मैं और ज़्यादा बर्दाश्त नहीं कर सकता, मेरे वास्तव में मेरा नर्वस ब्रेकडाउन हो जाएगा जिससे डॉक्टर ज़रूर संतुष्ट हो जाएगा। Keep it up then said Yuri I found a doctor for you. बोले, मैंने तुम्हारे लिए डॉक्टर ढूंढ लिया है। You have, तुमने ढूंढ लिया है? Albert face lit up. Albert का चेहरा चमक जाता है। Oh good, when I can see him, मैं कब उससे मिल सकता हूँ? I have an appointment for you for tomorrow evening. मैंने कल शाम का तुम्हारे लिए अपॉइंटमेंट लिया है यूरी सेड। यूरी कहता है। Here's the address, ये उस पता है। He handed Albert a piece of paper. वो एल्बर्ट को जो है एक कागज़ का टुकड़ा देता है। डॉक्टर अर्नस्ट वेल वेल, उनका नाम होता है doctor Ernst Weil. Is he a specialist in nervous troubles? क्या वो नर्वस ट्रबल्स में स्पेशलिस्ट हैं? आस्क्ड एल्बर्ट। एल्बर्ट पूछता है। Not exactly, Yuri admitted. As a matter of fact he only qualified as a doctor last week. बोले कि पूरी तरीके से तो नहीं, क्योंकि पिछले हफ्ते ही उन्हें डॉक्टर की उपाधि मिली है। You may even be his first patient. तुम हो सकता है तुम उनके पहले ही मरीज हो। You knew him as a student then. इसका मतलब तुम उसे एक स्टूडेंट के तौर पर जानते हो। I have known Ernst for years. मैं अर्नस्ट को कई सालों से जानता हूँ। Yuri hesitated for a few moments. He is not a fool, he warned Albert. अब एल्बर्ट को वो जो है चेतावनी देते हुए बोलता है कि वो कोई मूर्ख नहीं है। What do you mean, तुम्हारा क्या मतलब है? Don't try to pull the wool over his eyes. इसका मतलब है बेटा ये मुहावरा है, मतलब उसको मूर्ख बनाने की कोशिश मत करना। That's all. Be frank with him, उनके साथ में फ्रैंक रहना। But don't pretend you have got what you have not. जो तुम्हारे है नहीं उसका दिखावा मत करना। Not then you deceive anyone, किसी धोखा मत देना, यूरी ने बोला। You are the world worst liar, वैसे भी तुम दुनिया के सबसे झूठे बेकार हो, झूठ बेकार झूठ बोलने वाले हो। Albert spent the next day wondering what to tell the doctor. Albert ने पूरे दिन ये सोच के बिताया अगला दिन कि वो डॉक्टर से क्या कहेंगे। When the time arrived for his appointment, he had worried over it so much that he really was quite nervous. अब जब उनके अपॉइंटमेंट का टाइम आया तो वास्तव में उन्होंने इतना सोचा कि वो वास्तव में मानसिक परेशान हो गए, मानसिक तौर पर परेशान हो गए। I don't really know how to describe my trouble doctor Weil, he began. अब वो जो है अपनी बात करना शुरू करते हैं कि मुझे ये समझ में नहीं आ रहा कि मैं कैसे जो है अपनी परेशानी को डिस्क्राइब करूँ doctor Weil. Don't try, said the young doctor with a friendly smile. आप डॉक्टर बोलते हैं कि तुम कोशिश मत करो। Yuri has already given me a history of the case. Yuri ने मुझे पूरे केस की हिस्ट्री बता दी है। Oh what did he say? अरे उसने उन्होंने उसने क्या कहा? Only that you want me to think you have had a nervous breakdown. केवल इतना ही कहा कि मैं ऐसे सोचूं कि तुम्हारे नर्वस ब्रेकडाउन है। And say that you must not go to back school that school, और तुम्हें उस स्कूल में वापस नहीं जाना है। Oh dear, Albert face fell. Albert का चेहरा लटक जाता है। He should not have told you that.
उसे इतना ऐसा नहीं कहना चाहिए था। ठीक है बेटा, यहाँ तक हो गया है, बाकी हम कल करते।